नमस्कार, Sabhako shiksha यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में बिहार पुलिस के लिए gk gs का सेट नंबर 9 देखेंगे। इस सेट में टोटल 75 प्रश्न हैं और सभी प्रश्न जो आपका मोस्ट इंपोर्टेंट और सेलेक्टेड क्वेश्चन है। और दोस्तों ये जितने भी क्वेश्चन है ये प्रीवियस ईयर में पूछे गए क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट हो गए। तो वीडियो को आप लोग पूरा जरूर देखिएगा। और दोस्तों आप लोग वीडियो के लास्ट में कमेंट करके बताइएगा कि आपने इस सेट में कितने प्रश्न सही किए। तो चलिए बिना देर किए हुए वीडियो को शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर पहला, हार्नबिल फेस्टिवल जिसे त्योहारों का त्यौहार भी कहा जाता है किस राज्य में मनाया जाता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, नागालैंड राज्य में। हार्नबिल फेस्टिवल जिसे त्योहारों का त्यौहार भी कहा जाता है नागालैंड राज्य में मनाया जाता है। ये इसका करेक्ट आंसर है। और दोस्तों ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को जरूर मिलेंगे, तो ये सभी मोस्ट वी वी आई क्वेश्चन है। आप लोग इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 2, निम्न में से किस मुगल शासक ने जजिया कर समाप्त किया था? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, अकबर ने जजिया कर समाप्त कर दिया था। सी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 3, निम्नलिखित में से वह नदी कौन सी है जिसका उद्गम भारतीय क्षेत्र में नहीं है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, ब्रह्मपुत्रा नदी, जिसका उद्गम क्षेत्र भारतीय क्षेत्र में नहीं है। बी इसका करेक्ट आंसर है। और दोस्तों लास्ट में कमेंट करके आप बताइएगा कि इन 75 क्वेश्चन में आपने कितने क्वेश्चन सही किए। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 4, निम्नलिखित में से किस विटामिन का संश्लेषण यकृत द्वारा किया जा सकता है? तो इसका सही उत्तर है option number A, vitamin A का संश्लेषण यकृत द्वारा किया जा सकता है। ए इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 5, राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा के सदस्यों के नामांकन का नियम किस देश के संविधान से लिया गया है? मोस्ट वी वी आई क्वेश्चन है ये। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, आयरलैंड के संविधान से राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा के सदस्यों के नामांकन का नियम लिया गया है। बी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 6, जिस संविधान सभा द्वारा भारत के संविधान का अधिनियम किया गया उसके सदस्य कौन थे? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, विभिन्न प्रांतों के विधानसभाओं द्वारा निर्वाचित सदस्य। बी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 7, जब शुद्ध जल में डिटर्जेंट डाला जाता है तो पृष्ठ तनाव पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, जब शुद्ध जल में डिटर्जेंट डाला जाता है तो पृष्ठ तनाव घट जाता है। बीस का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आठ, दो निकायों के बीच ऊष्मा के प्रवाह की दिशा किस पर निर्भर करती है? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, दो निकायों के बीच ऊष्मा के प्रवाह की दिशा उनके अपने तापमान पर निर्भर करती है। ये इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नौ, विश्व विरासत संधि पर भारत ने किस वर्ष हस्ताक्षर किया? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, विश्व विरासत संधि पर भारत ने वर्ष 1976 में हस्ताक्षर किया है। डी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दस, निम्नलिखित में से कौन सा दर्रा उत्तराखंड में अवस्थित नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, नाथुला दर्रा जो है उत्तराखंड में स्थित नहीं है। डी इसका करेक्ट आंसर है। माना दर्रा, लिपुलेख दर्रा और नीति दर्रा ये जो है आपका उत्तराखंड में स्थित है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, भारत का राष्ट्रपति निम्न में से किस सदन का सदस्य होता है? Option A Rajya Sabha, option B Lok Sabha, option C Vidhan Parishad. तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। भारत का राष्ट्रपति न तो राज्यसभा का सदस्य होता है, न ही लोकसभा का सदस्य और न ही विधान परिषद का सदस्य। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बारह, फाकलैंड जलधारा का संबंध किस महासागर से है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, अटलांटिक महासागर से जो है फाकलैंड जलधारा का संबंध है। सी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेरह, अशोक के शिलालेखों की लिपि क्या है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, अशोक के शिलालेखों की लिपि ब्राह्मी लिपि है। बी इसका करेक्ट आंसर है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार ये एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौदह, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों का चुनाव किस प्रकार होता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों का चुनाव मुख्य न्यायाधीश के सलाह पर राष्ट्रपति द्वारा होता है। डी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, लाल मिट्टी का लाल रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, लौह ऑक्साइड के कारण लाल मिट्टी का रंग लाल होता है। बी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सोलह, चीनी यात्री फाह्यान किसके शासनकाल में भारत आया था? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, चीनी यात्री फाह्यान चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के शासनकाल में भारत आया था। सी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सत्रह, किस प्रसिद्ध शासक ने कलिंग को मगध क्षेत्र में मिलाया था? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, महापद्मनंद ने। महापद्मनंद ने कलिंग को मगध क्षेत्र में मिला दिया था। सी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अठारह, किसने कहा था कांग्रेस याचना करने वाली संस्थान है? तो इसका सही उत्तर है option number C, Bipin Chandra Pal. C इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उन्नीस, सार्वजनिक पद का अधिकार कैसा अधिकार है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, सार्वजनिक पद का अधिकार नागरिक अधिकार है। बी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बीस, चतुर्थ स्तंभ शब्द निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, चतुर्थ स्तंभ शब्द प्रेस से संबंधित है। ए इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इक्कीस, पीली क्रांति किससे संबंधित है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, पीली क्रांति तिलहन उत्पादन से संबंधित है। सी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बाईस, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत कोई व्यक्ति मूलभूत अधिकारों के हनन का मामला सीधे उच्चतम न्यायालय में उठा सकता है? मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, अनुच्छेद बत्तीस के तहत यदि भारत के किसी भी नागरिक का मूल अधिकार का हनन होता है तो वो डायरेक्ट उच्चतम न्यायालय यानी कि सुप्रीम कोर्ट जा सकता है। ए इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेईस, उच्चतम न्यायालय का न्यायाधीश बनने के लिए कम से कम कितने वर्ष की उच्च न्यायालय अधिवक्ता के रूप में वकालत का अनुभव होना चाहिए? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, उच्चतम न्यायालय का न्यायाधीश बनने के लिए कम से कम उच्च न्यायालय के अधिवक्ता के रूप में दस साल का अनुभव होना चाहिए। बीस का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौबीस, किस वर्ष में हुगली नदी के तट पर देश का पहला अंग्रेजी कारखाना स्थापित किया गया था? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, सोलह सौ इक्यावन ईस्वी में हुगली नदी के तट पर देश का पहला अंग्रेजी कारखाना स्थापित किया गया था। ये इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पच्चीस, भारत के सर्वोच्च न्यायालय की पहली महिला न्यायाधीश कौन थी? इसका करेक्ट आंसर है option number C, Fatima Bibi Bharat के सर्वोच्च न्यायालय की पहली महिला न्यायाधीश थी। सी इसका करेक्ट आंसर है और इनका पूरा नाम है मीरा साहिब फातिमा बीबी। सी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छब्बीस, निम्न में से कौन एक ज्वारीय बंदरगाह है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, कांडला बंदरगाह एक ज्वारीय बंदरगाह है। बी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, अहमद शाह बदावली के प्रथम आक्रमण के समय मुगल बादशाह कौन था? तो इसका सही उत्तर है option number A, Ahmad Shah Abdali के प्रथम आक्रमण के समय मुगल सम्राट मोहम्मद शाह रंगीला था। ए इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 28, भारत में पंचायती राज स्थापित करने वाले प्रथम दो राज्य कौन से थे? मोस्ट भी वी आई क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, राजस्थान और आंध्र प्रदेश। सी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 29, कोणार्क का सूर्य मंदिर किस राज्य में स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, कोणार्क का सूर्य मंदिर उड़ीसा राज्य में स्थित है। डी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 30, अर्थशास्त्र के पुस्तक के लेखक कौन थे? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, अर्थशास्त्र के पुस्तक के लेखक चाणक्य थे। ये इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 31, जयदेव द्वारा लिखित ग्रंथ कौन सा है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, जयदेव द्वारा लिखित ग्रंथ गीत गोविंद है। बी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 32, हिमालय पर्वत की एक श्रेणी आराकानयोमा कहाँ स्थित है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, म्यांमार में स्थित है। बी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 33, महाजनपद किस जैन साहित्य में निहित है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, भगवती सूत्र। देखिए यहाँ पर जैन साहित्य की बात कर रहा है, महाजनपद किस जैन साहित्य में निहित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, भगवती सूत्र में। सी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 34, हुमायूं का मकबरा कहाँ पर है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, हुमायूं का मकबरा दिल्ली में स्थित है। सी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 35, तहसील स्तर पर सरकारी निकायों को क्या कहा जाता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, तहसील स्तर पर सरकारी निकायों को पंचायत समिति कहा जाता है। बी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 36, किस खनिज को दफन धूप के रूप में जाना जाता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, कोयला को दफन धूप के रूप में जाना जाता है। डी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 37, बाबर का पूरा नाम क्या था? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, बाबर का पूरा नाम जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर था। डी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 38, अहमदाबाद किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो इसका सही उत्तर है option number C, Ahmedabad Sabarmati नदी के किनारे बसा हुआ है। सी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 39, भारत में पंचायती राज प्रणाली कब शुरू की गई थी? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, भारत में पंचायती राज प्रणाली उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में शुरू की गई थी। बी इसका करेक्ट आंसर है। और भारत में पंचायती राज प्रणाली अपनाने वाला पहला राज्य कौन सा था? तो ये आपका राजस्थान था। ये आप लोगों को याद रखना है, कई बार ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चालीस, प्रसिद्ध उपन्यास चरित्रहीन के उपन्यासकार कौन है? इसका सही उत्तर है option number A, Sarat Chandra Chattopadhyay Charitrahin के उपन्यासकार हैं। ये इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इकतालीस, मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम बदलकर शिक्षा मंत्रालय कर दिया गया है। डी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बयालीस, इंडिका का लेखक कौन था? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, इंडिका का लेखक मेगस्थनीज था। बी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तिरालीस, योग दर्शन का प्रतिपादक हैं। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, योग दर्शन के प्रतिपादक पतंजलि हैं। ये इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौवालीस, रोम शहर किस नदी के तट पर स्थित है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, रोम शहर टाइबर नदी के तट पर स्थित है। ये इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, भारत में एकमात्र ब्रह्मा मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो इसका सही उत्तर है option number C, Pushkar Ajmer में भारत का एकमात्र ब्रह्मा मंदिर स्थित है। सी इसका करेक्ट आंसर है। और अजमेर कहाँ पड़ता है? तो ये आपका राजस्थान में पड़ता है। ये भी आप लोग को याद रखना है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छियालीस, जनगणना को संविधान की किस सूची में रखा गया है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, जनगणना को संविधान के संघ सूची में रखा गया है। ये इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, यूरिक अम्ल किसमें पाया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यूरिक अम्ल मूत्र में पाया जाता है। सी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, राज्यसभा द्वारा लोकसभा को धन विधेयक कितने दिनों में लौटा दिए जाना चाहिए? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, चौदह दिनों में। राज्यसभा द्वारा लोकसभा को धन विधेयक चौदह दिनों में लौटा दिया जाना चाहिए। सी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उनचास, बंगाल में पाल वंश के संस्थापक कौन था? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, बंगाल में पाल वंश का संस्थापक गोपाल था। बी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पचास, अर्थशास्त्र के जनक किसे कहा जाता है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, अर्थशास्त्र का जनक एडम स्मिथ को कहा जाता है। ये इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इक्यावन भी भी आई प्रश्न है, ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 8 मार्च को मनाया जाता है। ए इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बावन, सुंडा जल डमरू मध्य किसके बीच स्थित है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, जावा और सुमात्रा के मध्य सुंडा जल डमरू मध्य स्थित है। ए इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तिरपन, पोखरण में प्रथम बार परमाणु परीक्षण कब किया गया? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, 18 मई 1974 में पोखरण में पहली बार परमाणु परीक्षण किया गया था। बी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौवन, तंबाकू का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन है? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, तंबाकू का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य आंध्र प्रदेश है। बी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पचपन, बाणभट्ट किसके दरबारी कवि थे? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, बाणभट्ट हर्षवर्धन के दरबारी कवि थे। सी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छप्पन, आज़ाद हिंद फौज का गठन कब हुआ था? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, आज़ाद हिंद फौज का गठन 1942 ईस्वी में हुआ था। डी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर संतावन, भारत में पंचायती राज व्यवस्था सर्वप्रथम उन्नीस सौ उनसठ में कहाँ लागू हुई थी? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, भारत में पंचायती राज व्यवस्था सर्वप्रथम उन्नीस सौ उनसठ में नागौर राजस्थान में लागू हुई थी। ये इसका करेक्ट आंसर है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अंठावन, हीरा तथा ग्रेफाइट किसका अपर रूप है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, हीरा तथा ग्रेफाइट जो है कार्बन का अपर रूप है। ए इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उनसठ, स्कर्वी रोग का संबंध किससे है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, स्कर्वी रोग का संबंध मसूड़ों से है। डी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर साठ, पोलियो रोग किस अंग को प्रभावित करता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, पोलियो रोग तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करता है। ये इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इकसठ, राजस्थान के गांधी किसे कहा जाता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, राजस्थान का गांधी गोकुल भाई भट्ट को कहा जाता है। ये इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बासठ, लिंगराज का मंदिर किस स्थान पर है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, लिंगराज का मंदिर जो है भुवनेश्वर में स्थित है। ये इसका करेक्ट आंसर है। ये भी वी वी आई प्रश्न है, ये कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है, तो आप लोगों को इसे याद रखना है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तिरसठ, सियाचिन ग्लेशियर किस राज्य में स्थित है? तो इसका सही उत्तर है option number C, Siachen glacier Jammu Kashmir में स्थित है। सी इसका करेक्ट आंसर है। और दोस्तों जम्मू कश्मीर अब केंद्र शासित प्रदेश बन गया है, ये भी पॉइंट आप लोग को याद रखना है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौंसठ, भारत में पहली बार सोने के सिक्कों को किसने जारी किया? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, भारत में पहली बार सोने के सिक्कों को हिंदू यूनानियों ने जारी किए थे। सी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पैंसठ, चोल राजाओं की राजधानी कहाँ थी? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, चोल राजाओं की राजधानी तंजौर थी। सी इसका करेक्ट आंसर है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है, तो इसे भी आप लोग को याद रखना है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छाछठ, विजयनगर के अवशेष किस नदी के तट पर स्थित हैं? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, तुंगभद्रा नदी के तट पर विजयनगर के अवशेष स्थित हैं। डी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सड़सठ, पटाखा किस देश की मुद्रा है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, पटाखा मकाऊ देश की मुद्रा है। बी इसका करेक्ट आंसर है। और ये भी क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है, तो इसे भी आप लोग को याद रखना है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अड़सठ, लाफिंग गैस किसे कहा जाता है? तो इसका सही उत्तर है option number B, laughing gas जो है नाइट्रस ऑक्साइड को कहा जाता है। बी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उनहत्तर, नागा अर्जुन सागर प्रोजेक्ट किस नदी पर स्थित है? तो इसका सही उत्तर है option number D, Nagarjuna Sagar project Krishna नदी पर स्थित है। डी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सत्तर, बी डी सावरकर ने 1904 में अभिनव भारत की स्थापना कहाँ की है? इसका सही उत्तर है option number C, B D Savarkar ने 1904 में अभिनव भारत की स्थापना लंदन में किए थे। सी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इकहत्तर, अंतर्राष्ट्रीय हॉकी मैच का समय सीमा कितने मिनट निर्धारित किया गया है? मोस्ट वीवीआई प्रश्न है, ये भी क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है, तो इसे भी आप लोग को याद रखना है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, सत्तर मिनट। अंतर्राष्ट्रीय हॉकी मैचों का समय सीमा जो है सत्तर मिनट निर्धारित किया गया है। सी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बहत्तर, सुभाष चंद्र बोस हवाई अड्डा कहाँ पर स्थित है? तो इसका सही उत्तर है option number D, Subhash Chandra Bose हवाई अड्डा कोलकाता में स्थित है। डी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तिहत्तर, इबादत खाना की स्थापना अकबर के द्वारा कब की गई? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, 1575 ईस्वी में अकबर ने इबादत खाना की स्थापना की थी। डी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौहत्तर, यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, यूनेस्को का मुख्यालय पेरिस में स्थित है। बी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पचहत्तर, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का मुख्यालय जनेवा में स्थित है। सी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छिहत्तर, विद्युत धारा का एसआई मात्रक क्या होता है? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। और आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। अगर आप लोगों को हमारी मेहनत पसंद आ रही है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। मिलते हैं एक और नए सेट में, तब तक के लिए आप अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें। जय हिंद, वंदे मातरम।